कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है उन लोगों के लिए जो लगातार ग्रैंड लीग खेल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, चार साल हो गया, लेकिन अभी तक उन्होंने ग्रैंड लीग नहीं विन करी है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा सिर्फ छः टीमों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हर एक मैच में छः टीमें बना रहे हैं और 10 से 15 मैच लगातार खेल रहे हैं, दोस्तों मैं कहता हूं इस तरह से अगर आप टीमें बनाएंगे तो कम से कम आप एक बार ग्रैंड लीग विन कर पाएंगे। तो आपको पूरी वीडियो ध्यान से एंड तक देखनी है। जो ये वाले कॉन्टेस्ट आप देख रहे हैं, जिनको हम मेगा कॉन्टेस्ट बोलते हैं, इनकी टीमें बनाने के बारे में बात करूँगा, किस तरह से आपको अपने कॉम्बिनेशंस बनाने हैं। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपकी रैंक ज़रूर इंप्रूव होगी। जी हाँ दोस्तों, ज़रूर इंप्रूव होगी। तो पूरी वीडियो ध्यान से एंड तक देखनी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही सभी को वीडियो को लाइक कर देना है और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना है, जिससे क्या होता है बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो में और भी बेहतर करने की कोशिश करता हूं। दोस्तों डायरेक्ट चलेंगे, ज़्यादा यहाँ पे हम फालतू की बात नहीं करेंगे, डायरेक्ट चलेंगे, आपको टीमें बना के दिखाएंगे। जी हाँ दोस्तों, किस तरह से टीमें बनानी है ये आपको एक एग्जाम्पल मैच का एग्जाम्पल लेके आपको बना के दिखाएंगे। दोस्तों मान लीजिए दोस्तों इंडिया और पाकिस्तान का मैच होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इसकी आपको हर एक चीज़ पता होनी चाहिए। सबसे पहले दोस्तों आपको पिच के बारे में अच्छा नॉलेज होना चाहिए। अब पिच के बारे में क्या नॉलेज होना चाहिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कौन सी टीम अच्छा कर सकती है, जो टीम पहले बैटिंग करेगी, जो टीम बाद में बैटिंग करेगी, कौन सी टीम अच्छा कर सकती है, किस टीम का स्ट्रांग पक्ष है, कौन सी टीम थोड़ा मजबूत है, कौन सी टीम वीक है, ये भी पता होना चाहिए। साथ ही साथ इस पिच पे किस टीम ने ज़्यादा अच्छा किया है, किस टीम के प्लेयर्स ज़्यादा अच्छा करते हैं, प्लेयर बैटल्स मालूम होना चाहिए, कौन सा प्लेयर किस प्लेयर को परेशान करता है। साथ ही साथ पता होना चाहिए इस पिच पे जो है पावर प्ले में क्या होता है, गेंद स्विंग होती है या नहीं, नई गेंद यहाँ पे स्विंग होती है या नहीं, स्विंग बॉलर्स को हेल्प मिलती है या नहीं मिलती है, तो उस हिसाब से आप ओपनर्स को ले पाएंगे, ओपनर्स को लेना है या ड्रॉप करके चलना है, तो ये चीज़ आपको एक ध्यान होनी चाहिए। बाकी दोस्तों डेथ ओवर्स में विकेट्स कैसे गिरते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। ग्रैंड लीग के लिए आपको कुछ ये चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं होती हैं। पावर प्ले में स्विंग बॉलर्स के बारे में, स्पिनर्स को विकेट मिलते हैं या पेसर्स को विकेट मिलते हैं, मतलब ये सारी जानकारी आपके पास होनी चाहिए। अब दोस्तों चलते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको क्या होना पता होना चाहिए, प्लेइंग इलेवन। प्लेइंग इलेवन की अगर बात करें तो, तो फाइनल प्लेइंग इलेवन आ ही जाती है, और उसके बाद आपको कंफर्म बैटिंग ऑर्डर भी पता होना चाहिए। सबसे पहले चलते हैं दोस्तों, हम यहाँ पे उदाहरण लेके चलेंगे इंडिया और पाकिस्तान के मैच का। यहाँ पे इसका एग्जाम्पल लेंगे। मान लीजिए इस पिच के बारे में भी हमको सब कुछ पता है और इंडिया और पाकिस्तान की मान लीजिए हमको प्ले प्लेइंग इलेवन भी पता है। देख लेते हैं दोस्तों, हम मान के चलते हैं इंडिया की जो प्लेइंग इलेवन है वो ये हो सकती है, रोहित शर्मा के राहुल ओपनिंग कर सकते हैं, विराट कोहली तीन नंबर पे आ सकते हैं, सूर्यकुमार यादव चार नंबर पे, पाँच नंबर पे ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या छः नंबर पे, रविंद्र जडेजा सात नंबर पे, फिर रविचंद्रन अश्विन, भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह, युजवेंद्र चहल। दोस्तों ये हम मान के चलते हैं कंफर्म प्लेइंग इलेवन है इंडिया की, ठीक है, इसी पे हम टीम बनाएंगे। बाकी दोस्तों हमको ये भी कंफर्म पता है कि यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार और अर्शदीप सिंह शुरुआत में पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे और स्विंग बॉलर्स को यहाँ पे हेल्प मिल रही है, ये भी हमको पता है, ठीक है। उसके बाद भुवनेश्वर कुमार और अर्शदीप सिंह, यही दोनों बॉलर्स डेथ में भी बॉलिंग करेंगे, ये भी चीज़ हमको पता है। तो ये सारी चीज़ें हमको कंफर्म पता होनी चाहिए, तभी हम एक बेस्ट ग्रैंड लीग की छः टीमें बना पाएंगे जिसमें से एक टीम रैंक कर पाए। दूसरी चीज़ दोस्तों, उसके बाद हमको ये भी पता है कि पाकिस्तान की जो प्लेइंग इलेवन है उसमें बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान ओपनिंग करेंगे, फ़खर जमान तीन नंबर पे, हैदर अली, खुशदिल शाह, आसिफ अली, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, हसन अली, नसीम शाह, हारिस रऊफ, ये दोस्तों इनकी प्लेइंग इलेवन होगी। इसमें कौन स्पिन गेंदबाजी करता है, कौन तेज गेंद करता है, कौन सा स्विंग बॉलर है जो पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे, कौन से ऐसे वाला है जो डेथ में बॉलिंग करेंगे, मतलब ये सारी चीज़ें हमको पता है। यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, नसीम शाह और हसन अली शुरुआत में कर सकते हैं अगर हसन अली खेलते हैं। मान लीजिए यहाँ पे मतलब मोहम्मद हसनैन खेल गए, अगर कोई प्लेयर खेला, मान लीजिए जो प्लेयर खेलते हैं हमको ये पता है कंफर्म प्लेइंग इलेवन है, ठीक है। तो हसन अली को मैं रखा हूँ, हारिस रऊफ और हसन अली, यही हमको पता है कि डेथ में बॉलिंग करेंगे, ठीक है। तो इस जो हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया है इंडिया पाकिस्तान के मैच का, एक एग्जाम्पल लिया है, तो इस पे हमको टीमें बनानी है, ठीक है। इस पे हमको छः टीमें बनानी है, तो किस तरह से बनानी है कि हमारी एक टीम रैंक कर सके, और इसी तरीके को आपको हर एक मैच में यूज करना है। तो आप मान लीजिए दस से बारह या पंद्रह मैच खेलेंगे लगातार, आपकी एक ना एक मैच में ग्रैंड लीग विन हो सकती है, इसीलिए मैं बता रहा हूँ। उससे पहले दोस्तों अगर आप हेड टू हेड तीन मेंबर चार मेंबर के लिए एक बेस्ट फैंटेसी ऐप ढूंढ रहे हैं जहाँ पे दोस्तों बहुत कम कंपटीशन हो, जीतने के चांस बहुत ज़्यादा और कमीशन बहुत कम हो, ठीक है, और इंस्टेंट विड्रॉल है, लाइव कॉल सपोर्ट है, तो स्पोर्ट्स इनिंग जो ऐप है वो आपके लिए। जी हाँ दोस्तों, आप जाके डाउनलोड करिए और यहाँ पे क्या करिए, डिपॉजिट करके आज से ही खेलना स्टार्ट करिए। क्योंकि दोस्तों अगर बात करेंगे एंट्री फीस यहाँ पे बहुत कम, अदर ऐप से इन जो मैं कुछ लीक्स लगाया हूँ इनको आप कंपेयर करके देख सकते हैं। तो सभी लोग डाउनलोड करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। और यहाँ पे आज से ही आप खेलना स्टार्ट कर दिए, आपको लीग ज्वाइन करते ही आपका बहुत सारा पैसा सेव हो जाएगा। दोस्तों मैं बात कर रहा था आपको अब ग्रैंड लीग की टीम्स कैसे बनानी, मतलब हर एक चीज़ आपको पता है, जो जो चीज़ें मैंने बताई, पिच रिपोर्ट पता है, पिच के बारे में मतलब कौन से बॉलर हैं जो स्विंग बॉलिंग कराते हैं, यहाँ पे स्विंग को हेल्प है या पेसर्स को हेल्प है, जी हाँ दोस्तों, या स्पिन ज़्यादा हेल्प कर लेंगे, तो ये सर हर चीज़ आपको पता है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, टीम बनाना स्टार्ट कर देना, ठीक है। तो उसमें आपको पहली टीम आपको तब ये बनानी जब मान लीजिए इंडिया की टीम बाद में बैटिंग करेगी, पहले बॉलिंग करेगी, ठीक है। मान लीजिए मैं मान के चलता हूँ यहाँ पे इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करेगी बाद में बैटिंग करेगी, तो एक टीम ऐसी आपको ज़रूर बनानी है जिसमें दोस्तों आपने क्या किया, इंडिया के पांचों बॉलर्स ले लिए, ठीक है, रविचंद्रन अश्विन, हार्दिक पांड्या, भुवनेश्वर कुमार और युजवेंद्र चहल, अर्शदीप सिंह। उसके बाद आपने क्या किया, रोहित शर्मा और लोकेश राहुल दोनों ओपनर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर दिया। और मान लीजिए पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करी और 150 या 140 बना पाई ये टीम, ये कुछ प्लेयर्स परफॉर्म किए जिसमें हमने मोहम्मद रिजवान को भी लिया, बाबर आजम को भी लिया, यहाँ पे फ़खर जमान, खुशदिल शाह, ये मतलब टॉप ऑर्डर है, ठीक है। ये मैं एग्जांपल लेके आपको बता रहा हूँ, आपको हर एक मैच में इसी तरह से बनानी है टीम। फिर क्या किया, देख सकते हैं इन्हें 140 150 बनाया और ऑल आउट हो गए, मान लीजिए 8-9 विकेट दे दिया और इन सारे बॉलर्स को विकेट मिले। बहुत बार ऐसा होता है 5 बॉलर बॉलिंग करते हैं, पांचों को विकेट मिलते हैं, बहुत बार ऐसा होता है। तो इनको सबको विकेट मिले। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, जो स्कोर हुआ पाकिस्तान की तरफ से वो इन प्लेयर्स ने किया। तो हमारी टीम एक पहले से ही रैंक कर चुकी होगी, क्योंकि हर एक बॉलर ने विकेट लिया हमारी टीम में, जिसने स्कोर किया वो भी हमारी टीम में, पहले से ही हमारी ची-, टीम टॉप में होंगी। अब अगर ये दोनों ओपनर्स आके मैच को फिनिश कर जाते हैं तो हमारी टीम एक नंबर एक पे आराम से पहुंच सकती है। तो इस तरह की आपको एक टीम ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जिसमें आपको दोनों ओपनर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन बना हर एक मैच में आपको ट्राई करना, मतलब कोई भी मैच हो आपको जो ब-, बाद में बैटिंग करने वाली टीम के ओपनर्स हैं उनको आपको कैप्टन वाइस कैप्टन ज़रूर ट्राई करना है। बहुत कम ऐसा होता है, लेकिन दोस्तों हो जाता है, इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो आप क्या करना, एक इस तरह की टीम आप बना सकते हैं, ठीक है। मैं एक एग्जांपल इंडिया पाकिस्तान के मैच का ले रहा हूँ, हर एक मैच में इसी तरह से बनानी। दूसरी बात दोस्तों, मैं एक समझाने के लिए यहाँ पे कह रहा हूँ, जो दोस्तों ये टीम होती है, जो पहले बॉलिंग करने वाली टीम होती है, उसमें कुछ बॉलर्स ऐसे होते हैं जो केवल और केवल कहाँ पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं। जैसे इंडिया में दीपक चहर हैं, ठीक है, वो डेथ में बहुत कम बॉलिंग करते हैं, करते ही नहीं। ट्रेंट बोल्ट हैं, ये बॉलर नहीं करते हैं। जो कुछ बॉलर होते हैं जो शुरुआत में पावर प्ले में भी दो ओवर करते हैं, दो ओवर डेथ में करते हैं। तो अर्शदीप सिंह ये काम करते हैं, ठीक है, अर्शदीप सिंह ये काम करते हैं, भुवनेश्वर कुमार ये काम करते हैं। तो जो डेथ पहले बॉलिंग करने वाली टीम का जो स्विंग बॉलर डेथ बॉलर होता है उसको आपको वाइस कैप्टन और उसी टीम के ओपनर को कैप्टन, उसी टीम के बेस्ट ओपनर को कैप्टन। जी हाँ दोस्तों, ये टीम बाद में अगर बैटिंग करे तो टॉप थ्री को लेके इस तरह की टीम बना सकते हैं। अगर ये टॉप ऑर्डर से स्कोर चेंज करते हैं, इन्होंने तीन या चार विकेट ले लिए, चेंज करते हुए इन्होंने बड़ी पारी खेल दी। ये काम आप रोहित शर्मा, भुवनेश्वर, रोहित शर्मा, अर्शदीप के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं एक आइडिया आपको दे रहा हूँ किस तरह से आपको करना है, ठीक है। तो एक इस तरह की टीम भी आपको ज़रूर बनानी है। जो पहले बॉलिंग कर रही टीम उसके जो डेथ बॉलर है, जो डेथ बॉलर है उसको, या फिर ऐसा बॉलर है जो स्विंग बॉलर और डेथ बॉलर दोनों है उसको वाइस कैप्टन और उसके ओपनर को कैप्टन, ठीक है। ये ये जो टीम है, ये वाला जो कॉम्बिनेशन है बहुत ज़्यादा वर्क करता है। आप जाएंगे अगर पिछले जो ड्रीम टीम्स हैं उनको देखेंगे तो ये वाला कॉम्बिनेशन आपको बहुत बार मिलेगा, आप जाके एक बार देख सकते हैं, ठीक है। मैं हर एक चीज़ पे ध्यान देता हूँ, उसी को आपको एनालाइज करके बताता हूँ। जी हाँ दोस्तों, जो चीज़ ज़्यादा हमको रैंक करी है, ज़्यादा बार रैंक करी, उसी को मैं बताता हूँ, तो आप जाके इस चीज़ को चेक कर सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, तीसरी टीम आपको क्या करनी है, तीसरी टीम आपको क्या करना है, इस तरह से बनानी है, ठीक है। तीसरी टीम इस तरह से बनानी है, दोनों तरफ के जो स्विंग बॉलर्स हैं उनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर, जैसे यहाँ पे नसीम शाह शुरुआत में पावर प्ले में करेंगे, यहाँ पे अर्शदीप सिंह कर सकते हैं, वही काम भुवनेश्वर कुमार और नसीम शाह को बना सकते हैं। मतलब मैं ये दोनों बॉलर पावर प्ले में करते हैं तो मैं अर्शदीप को यहाँ पे कम लोगों ने लिया है इस, और मैं ग्रैंड लीग खेल रहा हूँ तो वही मैं यहाँ पे ट्राई कर रहा हूँ। दोनों तरफ के हमने टॉप ऑर्डर को ड्रॉप कर दिया, ठीक है। फिर हमने दोनों तरफ के जो शुरुआत के पावर प्ले वाले बॉलर्स हैं, अगर ये दोनों फ्लॉप होंगे, मतलब दोनों तरफ के चारों ओपनर्स फ्लॉप होंगे, तो दोनों तरफ के जो पावर प्ले वाले बॉलर हैं जैसे नसीम शाह हैं, अर्शदीप हैं, भुवनेश्वर हैं, तो हारिस रऊफ है, ये आपको विकेट्स लेते दिख सकते हैं, ठीक है। ये आपको विकेट्स लेते दिख सकते हैं। अगर यहाँ पे शाहीन शाह अफरीदी होते तो उनको मैं रखता, शाहीन शाह अफरीदी और अर्शदीप, शाहीन शाह अफरीदी, भुवनेश्वर, ठीक है। तो इस तरह से मतलब जो दोनों तरफ के ओपनर्स को अगर आप ड्रॉप ड्रॉप कर रहे हैं तो दोनों तरफ के स्विंग बॉलर जो पावर प्ले में बॉलिंग कर रहे हैं उनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना है। इस तरह की टीमों को, तीन टीमों को आप छः टीमों में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये जो प्लेयर्स आप देख रहे हैं ये प्लेयर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इनको थोड़ा रोटेट करके एक दो टीमों में इन प्लेयर्स को, उन प्लेयर, तीन टीमों को छः टीमों में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। एक कैप्टन वाइस कैप्टन का मैं आइडिया दे दिया। जैसे मान लीजिए यहाँ पे अर्शदीप, हारिस रऊफ, भुवनेश्वर, नसीम शाह, तो आपकी तीन टीमें छः टीमों में कन्वर्ट हो जाएंगी आराम से। जैसे यहाँ पे दो बॉलर हैं पावर प्ले वाले, भुवनेश्वर है, अर्शदीप है, लेकिन मैं अर्शदीप को ट्राई किया तो आप भुवनेश्वर, भुवनेश्वर को भी ट्राई करेंगे, एक टीम बढ़ जाएगी। तो इस तरह से आप तीन को छः में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं, अगर यहाँ पे मान लीजिए दूसरी टीम पहले बॉलिंग करी तो भी आपको वही ट्राई करना। मान लीजिए पाकिस्तान ने पहले बॉलिंग करी, ठीक है, फिर भी आपको क्या करना है, सेम टीम ट्राई, सेम चीज़ ट्राई करना है। तो आपने पाकिस्तान के मान लीजिए हमने चार बॉलर से यहाँ पे लिए, अभी पांचवा बॉलर कंफर्म नहीं हो रहा था तभी मैंने नहीं लिया। बाकी यहाँ पे मान लीजिए मोहम्मद नवाज़ है, उनको आप ले सकते हैं, ठीक है, मोहम्मद हसनैन अगर खेलते हैं उनको ले सकते हैं। फिर हमने क्या किया यहाँ पे मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम, मतलब दोनों ओपनर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन, जो टीम पहले बॉलिंग कर रही बाद में बैटिंग कर रही उसके ओपनर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन बना के, और जो आप पहले बैटिंग करने वाली टीम के प्लेयर्स ले रहे हैं उसमें आप कुछ अच्छे प्लेयर्स जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई है उनको ड्रॉप करके लो सिलेक्शन वाले, जैसे यहाँ पे ऋषभ पंत को कम लोगों ने लिया है, ठीक, आप ले सकते हैं, विराट कोहली को कम लोगों ने लिया, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, उन प्लेयर्स को ज़्यादा ट्राई करना है पहले बैटिंग करने वाली टीम में, ठीक है। ये ये चीज़ हो गई। अब दूसरी टीम फिर से वही आपको ट्राई करना है जिसे आपने पहले बैटिंग करने वाला डेथ बॉलर, उसका एक बेस्ट ओपनर, ठीक है। ज़्यादा लोग बाबर आजम को ट्राई करेंगे, इसीलिए हमने मोहम्मद रिजवान को ट्राई करा है, ठीक है। तो इस तरह से वही चीज़ मैं समझा रहा हूँ आपको, जो टीमें बनानी किस तरह से बनानी है। अब मैं यहाँ पे हारिस रऊफ को ट्राई किया, आप साथ ही साथ नसीम शाह को भी ट्राई करेंगे, आपकी एक टीम बढ़ जाएगी। नसीम शाह के साथ बाबर आजम, नसीम शाह के साथ मोहम्मद रिजवान, और बाकी इन प्लेयर्स में थोड़ा रोटेशन करेंगे, जैसे लोकेश राहुल की रोहित शर्मा, या फिर यहाँ पे आप मान लीजिए जडेजा खेलते हैं, जडेजा को ट्राई करना, जो कम सिलेक्शन वाले हैं उनको ट्राई करना। तो इस तरह से बाकी दोस्तों देख सकते हैं। बाकी अगली टीम हमने क्या करी, दोनों तरफ के हमने जो ओपनर्स हैं उनको ड्रॉप कर दिया फिर से। फिर हमने वही काम किया, भुवनेश्वर और नसीम शाह को ट्राई कर दिया, ठीक है।
तो वो चीज़ मैं बार बार आपको समझा रहा हूँ। अगर दोनों तरफ के ओपनर्स को ड्रॉप कर रहे हैं तो जो पावर प्ले में बॉलिंग करने वाले दो दो बॉलर्स हैं, दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट कर लेना, ठीक है। अगर मान लीजिए जो टीम पहले बॉलिंग करे उसके डेथ बॉलर को वाइस कैप्टन, उसके जो मैन ओपनर को कैप्टन, ठीक है, ये चीज़ ट्राई करना। जो डेथ बॉलर होता है, जो टीम पहले बॉलिंग करे उसको तो कैप्टन ट्राई ही ट्राई करना, क्योंकि बहुत बार चांस रहता है कि हारिस रऊफ हैं जैसे बुमराह हैं, तो इनको विकेट्स दो, दो, दो तीन मिल ही जाते हैं, ठीक है। हर्षल पटेल जैसे हैं, वही काम अर्शदीप सिंह कर सकते हैं यहाँ पे हर्षल पटेल वाला, तो एक काम बहुत ही बेहतर रहेगा, अर्शदीप बहुत बेहतर इस तरह से रह सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या, क्या करना है, अपनी टीमें छः बना लेनी है। बाकी दोस्तों आपको पता है अगर स्पिन को हेल्प मिल रही है, आपको पता है अगर स्पिन को हेल्प मिल रही है और एक प्लेयर ऐसा है जो स्पिन को थोड़ा अच्छा खेलता है, ठीक है, मान लीजिए बाबर आजम को माने वाइस कैप्टन और एक बेस्ट स्पिनर को कैप्टन, तो इस तरह से आप बना सकते हैं, टीम आपकी रैंक कर सकती है। तो दोस्तों इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपनी छः टीमें अगर बनाएंगे तो मैं कहता हूं आपकी रैंक ज़रूर इम्प्रूव होगी। जी हाँ दोस्तों, आपकी रैंक ज़रूर इम्प्रूव होगी। आपको मैं ये सिर्फ एक उदाहरण लेके, एक एग्जाम्पल लेके इंडिया पाकिस्तान के मैच का मैं टीमें बनाना बताया हूँ। बाकी हर एक मैच में आपको इसी तरह से टीमें ट्राई करना है, मैं कहता हूँ आपकी रैंक ज़रूर इम्प्रूव होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर कमेंट करेंगे तो मैं बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट हूँगा, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो और भी बेहतर इससे बनाऊंगा, जिससे आपको और भी हेल्प मिलेगी। तो सभी लोग एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर देना। बाकी दोस्तों वीडियो को लाइक करके जाना, अगर चैनल पे पहली बार आए हैं, ठीक है, तो सभी लोग सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह की वीडियोस भी आपको मिलती रहती है और हर एक मैच की आपको ग्रैंड लीग की डेमो टीमों की वीडियो मिलती है। और हमारे टेलीग्राम चैनल की अगर बात करें तो अगर आप नहीं जानते तो वहाँ पे आपको ग्रैंड लीग की टीमें मिलती है, हमारे टेलीग्राम चैनल पे स्मॉल लीग की टीमें मिलती हैं। जी हाँ दोस्तों, तीन मेंबर चार मेंबर की टीमें मिलती है, जिससे ग्रैंड लीग की तो बहुत ही बेहतर टीमें मिलती हैं। तो सभी लोग जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से भी फटाफट से जाके जुड़ जाना। जी हाँ दोस्तों, कोई भी मिस नहीं करना, सभी लोग टेलीग्राम से जुड़ जाना। वहाँ से जाएंगे तो आपका फ़ायदा ज़रूर होगा। जिस तरह से मैं बताया हूँ इसी तरह से वहाँ पे टीमें मैं बना के देता हूँ। तो सभी लोग जाके टेलीग्राम से जुड़ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।